नमस्कार साथियों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। मेरा नाम आर्यन जायसवाल है और मैं आपको इस चैनल पर लगातार हिंदी के जो इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है UPSSSC junior assistant के लिए, current affair, UP current affair आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो और तैयारी है और सभी तैयारी है मैं अपने मेन चैनल Dear Guruji पर लगातार आपको करवा रहा हूँ। तो चलिए आज के इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन लेकर आया हूँ फटाफट देख लेते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है पर जो क्वेश्चन यहाँ पर लेकर के आया हूँ सारे के सारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शुद्ध भाग का चयन करना है। अब शुद्ध भाग के यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है प्रत्येक व्यक्ति कविता कर सकते हैं। देखिए प्रत्येक व्यक्ति कविता कर सकता है यहाँ पर होना चाहिए था। दूसरा है प्रत्येक व्यक्ति कविता नहीं कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी वही सेम चीज़ है। यहाँ पर अगर सी ऑप्शन की बात करते हैं तो प्रत्येक व्यक्ति कविता नहीं कर सकता। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ये इसका शुद्ध रूप हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से एक शुद्ध अशुद्ध वाक्य कौन सा है। अब देखिए यहाँ पर अशुद्ध वाक्य आपको चूज करना है 132 में। देखिए पहला है मैं दर्शन करने आया हूँ, तो यहाँ पर देखिए कुछ भी अशुद्धता नहीं दिख रही है ना। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ऑप्शन बी की, देखिए कह रहा है मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण करने के लिए तैयार हूँ। देखिए मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण करने के लिए तैयार नहीं हूँ, यहाँ पर होना चाहिए मैं अपनी बात के स्पष्टीकरण के लिए तैयार, क्योंकि स्पष्टीकरण खुद ही एक क्रिया हो गया तो वहाँ पर करना जरूरी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया सर? आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मजदूरी और प्रेम शीर्षक इस निबंध के लेखक कौन है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है मजदूरी और प्रेम, अगर इस निबंध के लेखक की हम बात करते हैं तो याद रखिएगा सरदार पूर्ण सिंह। कौन है सर? सरदार पूर्ण सिंह ने इस किताब निबंध को लिखा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा <coughs> आचरण की सभ्यता, कन्यादान, सच्ची वीरता, पवित्रता, ये सारी जो है सरदार पूर्ण सिंह जी ने ही लिखी है। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, सबको पता होगा कि अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है। अज्ञेय जी का बताइए पूरा नाम क्या है। तो याद रखिएगा भाई सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा याद रखिएगा दोस्तों ये एक प्रयोगवादी कवि थे। कभी-कभी इनके बारे में पूछा जाता है कि प्रयोगवादी कवि कौन थे इनमें से, तो यहाँ पर यही थे। अगला क्वेश्चन याद रखिएगा, यहाँ पर कह रहा है कि जिनका उच्चारण बिना किसी विघ्न या कि बिना किसी बाधा के होता है वो क्या कहलाते हैं। भाई जिनका उच्चारण बिना किसी विघ्न बाधा के होता है उन्हें क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। याद रखिएगा उन्हें क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। इसके अलावा दोस्तों इनके उच्चारण में किसी दूसरे वर्ड की सहायता नहीं ली जाती, ये लोग स्वतंत्र होते हैं। स्वर जो होते हैं आपके स्वतंत्र होते हैं। जबकि देखिए अगर व्यंजनों की बात करते हैं तो उसमें स्वरों की सहायता ली जाती है। तो यहाँ पर इसलिए ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, कह रहा है कि किसका उच्चारण हा की तरह होता है और इनका प्रयोग संस्कृत में सर्वाधिक होता है। देखिए किसका उच्चारण छोटा हा है, हा की तरह होता है, उनका प्रयोग जो है संस्कृत में सर्वाधिक होता है। तो देख सकते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है सर। तो याद रखिएगा यहाँ पर जो विसर्ग होते हैं, जो विसर्ग होते हैं उनका उच्चारण हा की तरह होता है और सबसे ज़्यादा इनका प्रयोग जो होता है संस्कृत में होता है। जैसे विसर्ग आप सभी को पता है क्या होता है, जिसके आगे दो ऐसे विसर्ग लग जाता है उसी को विसर्ग बोलते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्पर्श, अंतःस्थ और ऊष्म है। देखिए कह रहा है स्पर्श, अंतःस्थ और ऊष्म है, क्या है भाई? तो अगर हम बात करते हैं स्पर्श के बारे में, अंतःस्थ के बारे में और ऊष्म के बारे में बात करते हैं तो ये जो है बेसिकली व्यंजन के प्रकार हैं। किसके प्रकार हैं? व्यंजन के प्रकार हैं। याद रखिएगा जो आपका स्पर्श व्यंजन होता है वो कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओठ जो होता है उनके स्पर्श से बोला जाता है, स्पर्श से बोला जाता है। इसके अलावा अंतःस्थ व्यंजन की बात करते हैं तो अंतःस्थ व्यंजन दोस्तों जीभ, तालु, दांत, ओठ, इनके परस्पर सटाने से होता है बेसिकली आपका देखा जाए अंतःस्थ। और ऊष्म व्यंजन की बात करते हैं तो ऊष्म व्यंजन जो होता है वो रगड़ या घर्षण से बोले जाते हैं। तो तीनों चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई, I hope आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, संधि के कितने भेद हैं बताइए, संधि के कितने भेद हैं? क्वेश्चन नंबर 138 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। संधि के टोटल आपके तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और आपकी विसर्ग संधि। कौन कौन सी भाई? स्वर, व्यंजन और विसर्ग। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों इसका पीडीएफ हम मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप पर दे दूंगा, तो जितने भी लोग यहाँ पर नहीं जुड़े हैं टेलीग्राम से, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हूँ, वहाँ से आकर के पीडीएफ के लिए आप जुड़ सकते हैं। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि शुद्ध वर्तनी का चयन करिए। अब देखिए शुद्ध वर्तनी का चयन करना, सभी को साथ में जवाब देते हुए चलना है। देखिए शुद्ध वर्तनी देखा जाए तो दधीचि, कनिष्ठ और गृहीत और पृथक, तो यहाँ पर देखा जाए तो पृथक जी जो है बिल्कुल शुद्ध रूप में लिखा है। इसके अलावा और जो आपके और ऑप्शन है वो करेक्ट क्यों नहीं है? दधीच की अगर हम बात करते हैं तो धा पे बड़ी मात्रा होता है, दधीच होता है, क्लियर है। कनिष्ठ होता नहीं, कनिष्ठ में कनिष्ठ होता है, टा ठा होता है, तो यहाँ पर देखिए टा लिखा है इसलिए ये गलत हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो गृहीत में जो होता है गृहीत होता है, यानी कि ग्रह में इस तरह से ग्रह लगता है। तो ये ये गलतियाँ थी इन तीनों ऑप्शंस में। इसी तरह क्वेश्चन नंबर आपका 140 कह रहा है कि अपने से छोटों को प्रति, छोटों के प्रति शुभकामनाएं देने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? भाई अपने से छोटे के प्रति, अब देखिए अपने से छोटे पर अगर हम आते हैं तो उनको अगर शुभकामनाएं देना है तो हम लोग विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। किसका सर? विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। तो जितने भी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया दोस्तों। इसी तरह क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ इकतालीस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है कबीर जुलाहा थे, रेखांकित शब्द में कौन सी संज्ञा है? भाई कबीर जुलाहा थे, अगर इनकी बात किया जाए तो जुलाहा जो है एक व्यवसाय से संबंधित है, इसलिए यहाँ पर एक व्यवसाय से अगर संबंधित है तो आपका क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। भाई जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार की वस्तुओं अथवा व्यक्तियों का बोध होता है उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। भाई कबीर जुलाहा हो सकता है, कोई और व्यक्ति भी तो जुलाहा हो सकता है ना, तो एक जाति होगी, जुलाहों की एक जाति होगी, तो ऑप्शन जिसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना? तो यार अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक तो बनता है, बस लाइक की भरमार चाहिए आप सभी से। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। देखिए कौन सा शब्द आपका स्त्रीलिंग है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, विभाग, विकृति, विनियोग और विरोध। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो विकृति जो है आपका ऑप्शन नंबर जो इसका सी है विकृति, ये आपका स्त्रीलिंग शब्द है। और इसके अलावा जो विभाग, विनियोग और विरोध है ये आपका क्या हो जाएगा, पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आ जाएगा। समझ में आ गया सर। आते हैं क्वेश्चन नंबर 143 पर। तो आपसे क्या कह रहा है कि डिबिया का बहुवचन क्या होगा। अब देखिए डिबिया का जो बहुवचन होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, डिबिया ही होता है, लेकिन यहाँ पर जो या है उस पर चंद्रबिंदी लग जाता है। क्या लग जाता है भाई, चंद्रबिंदी लग जाता है। तो ऑप्शन जो इसका बी है करेक्ट हो जाएगा। भाई जिन स्त्रीलिंग संज्ञाओं के अंत में या आता है, याद रखिएगा अगर कोई स्त्रीलिंग संज्ञा है उसके अंत में या आ रहा है तो उसके ऊपर चंद्रबिंदी लगा दोगे तो भाई वो बहुवचन बन जाता है। ये एक रूल भी होता है, ये रूल भी आपको याद रखना है। समझ में आ रहा है ना। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या कह रहा है कि वह कौन सा कारक है जहां से साधन के रूप में प्रयुक्त होता है। देखिए कह रहा है कि वह कौन सा कारक है जहां जो से है, से की बात कर रहा है, वो साधन के रूप में प्रयुक्त होता है। देखिए इस तरह क्वेश्चन में लोग गलती करते हैं क्योंकि वो आ, से कई जगह आ जाता है, करण से में भी आ जाता है, तो लोग गलती करके आ जाते हैं। तो याद रखिएगा करण कारक में अगर हम बात करते हैं तो करण कारक जो होता है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। करण कारक जो होता है उसमें से जो है वो आपका साधन के रूप में प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मध्यम पुरुष सर्वनाम की पहचान कीजिए। देखिए मध्यम पुरुष सर्वनाम की पहचान करना है तो मध्यम पुरुष सर्वनाम की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो हम, यह, वह और आप, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो आप जो होता है, इसके अलावा तू हो गया, तुम हो गया, ये आपके मध्यम पुरुष के अंतर्गत आते हैं। वह की बात करते हैं तो ये आपका अन्य पुरुष के अंतर्गत आ जाएगा, यह जो है आपका अन्य पुरुष में आ जाएगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं हम के बारे में तो हम जो है उत्तम पुरुष के अंतर्गत आता है, यानी कि first person, second person, third person. ऐसे समझ लो कि फर्स्ट पर्सन यानी कि अगर उत्तम पुरुष की बात करते हैं तो उत्तम पुरुष मतलब जो है हमारा कुछ, जब अपने की बात होती है, मैं, हम, हमारा, हम सबका, ये आपका उत्तम में आ जाएगा। अगर किसी सेकंड पर्सन की बात करते हैं वो आपका मध्यम आ जाता है, तुम, तुम, तू और ये आप हो गया, ये आपका मध्यम में आता है। और थर्ड पर्सन जो होता है वो अन्य पुरुष होता है। जैसे दो लोग बात कर रहे हैं तो तीसरे व्यक्ति को कैसे बोलेंगे, वाह देखो वह जा रहा है, यहाँ आओ, तुम यहाँ आओ, तो ये जो यह है ये आपका क्या हो जाएगा, उत्तम अन्य पुरुष के अंतर्गत आ जाएगा। क्लियर है। इसी तरह आपका 146 कह रहा है पृष्ठांक का अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा। पृष्ठांक देखिए यहाँ पर दिया गया है, तो अगर हम बात करते हैं तो पृष्ठांकन होना चाहिए था वैसे यहाँ पर, तो पृष्ठांकन जो होता है उसका अंग्रेजी अनुवाद होता है एंडोर्समेंट। क्या होता है सर, एंडोर्समेंट होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा अमेंडमेंट का मतलब होता है क्या होता है भाई, संशोधन होता है। स्पेसिमेन का मतलब क्या होता है, स्पेसिमेन का मतलब आप प्रतिलिपि मान सकते हो कि ये एक स्पेसिमेन हो गया। और वेरिफिकेशन की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है आपका सत्यापन होता है। क्लियर दोस्तों? तो यहाँ पर ये चार ऑप्शन आपके आई होप क्लियर हो गए होंगे। इसी तरह क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस कह रहा है कि तमाशा कौन सा शब्द है? तमाशा भाई कैसा शब्द है? अगर हम तमाशा की बात करते हैं तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, फारसी, अंग्रेजी, तुर्की और अरबी। तो तमाशा जो है दोस्तों अरबी भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का शब्द है सर? अरबी भाषा का शब्द है। तो जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसी तरह दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कह रहा है किरकिरा होना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? किरकिरा होना, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा भाई? तो याद रखिएगा किरकिरा होने का मतलब होता है भाई विघ्न आना। भाई बोलते नहीं कि तुमने मेरा मज़ा किरकिरा कर दिया, यानी कि मज़े को ख़राब कर दिया, विघ्न कर दिया। तो विघ्न होना, तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना? इसी तरह आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास कह रहा है कि अनुस्मारक को कहा जाता है। भाई जो अनुस्मारक है उसको क्या कहा जाता है? व्यक्तिगत पत्र, व्यावसायिक पत्र, परिपत्र, स्मरण पत्र, माफ़ कीजिएगा, क्या कहा जाता है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा अनुस्मारक जो होता है इसको हम लोग स्मारक स्मरण पत्र भी कहते हैं। तो अनुस्मारक क्या होता है आपका? स्मरण पत्र भी कहा जाता है। इसे भेजने के पहले जिस रूप में पत्र भेजे गए हैं उसी रूप में पुनः दोहरा दिया जाता है और इसकी रचना जो होती है अत्यंत संक्षिप्त होती है। तो ऑप्शन जो इसका डी है करेक्ट हो जाएगा। आखिरी क्वेश्चन आपका होमवर्क है, आपको कमेंट करके बताना है कि जो कर्तव्य से च्युत हो गया है वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। देखिए इसका जो आंसर है आपको जो मैं आंसर की दूंगा, जब मैं पीडीएफ आपको दूंगा यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए, तो आंसर की में आपको इसका आंसर देखने को मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर जाकर के आंसर देख सकते हैं। बट उसके पहले आपको ईमानदारी से कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जवाब देना है कि जो कर्तव्य से च्युत हो जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन देख करके आप आंसर लगा सकते हो, बट आप लोग को कमेंट जरूर करना है। तो बस यार आपको इस, ये वीडियो कैसा लगा, और आपको मैं मेन चैनल पर आपको लग, लंबे लंबे वीडियोस दे रहा हूँ, बट छोटे छोटे इंपॉर्टेंट वीडियोस क्या मैं इस चैनल पर आपको देता हूँ, आप लोग कमेंट करके ये, ये चीज़ जरूर बताइएगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा तो वो भी आप बता सकते हैं। तो अगले बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।